Hi everyone, this is Pawan Sharma. आज का दिन बुल्स के लिए काफ़ी बढ़िया रहा। बाकी इंडेक्स ने, इससे पहले की बात करें तो बाकी इंडेक्स ने Nifty, Sensex, financial Nifty, mid cap Nifty, सबने कहीं ना कहीं एक टारगेटेड हाई जो होता है या टारगेटेड लाइफ टाइम हाई है उसको अचीव कर लिया था। सिर्फ एक हमारा banknifty बचा था जो टारगेट कर रहा था काफ़ी लंबे टाइम से 50,000 को। अब ये उसको अचीव करने के लिए मूव ऑन कर चुका है। आज की क्लोजिंग की बात करें तो निफ्टी ने क्लोज किया है 220 पॉइंट पॉजिटिव में और banknifty ने तो 1100 से ज़्यादा के पॉजिटिव में क्लोज किया है। जिस हिसाब से banknifty चल रहा है, ऐसा लग रहा है कि इस वीक एंड तक ये हमें टारगेट भी देखने को मिल जाएगा और हो सकता है आने वाले आ, हमारा जो एक्सपायरी है ऑन वेडनेसडे उससे पहले भी ये टारगेट अचीव हो सकता है। बिकॉज बिल्डअप में आज क्या हुआ है, जितने भी कॉल राइटर थे, क्या हुआ कि मैक्सिमम रेसिस्टेंस कहाँ प्लेस किया गया था 48.5 पे, फॉलोड बाय 48.8 एंड मैक्सिमम था 49,000 पे। क्लोजिंग कहाँ हुआ 49,400 के आसपास। सो सोचिए कि जहां पर बहुत से ट्रेडर्स ने यहां पर सेल किया हुआ था और हैवी सेलिंग थी, ऐसा नहीं कि छोटा मोटा सेलिंग था, बहुत ज़बरदस्त सेलिंग थी और लग रहा था कि ये तो यहाँ से टर्न करेगा। हमने वेट किया, इसके टच होने का वेट किया, इनफैक्ट इसके बाद भी हमने देखा, बट एक बार भी मार्केट ने बिल्कुल भी डिप नहीं दिखाया। अब कई बार सवाल आता है, जब हम आपको टेलीग्राम पर पोस्ट करते हैं कोई भी ट्रेड, तो गाइस अगर आपने उसको ज्वाइन नहीं किया तो पहला काम तो यार अभी जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे नाम पे बहुत सारे Telegram Channel हैं जो आपसे पैसा भी मांग रहे हैं। आज भी मैंने वहाँ पर कुछ आपको पोस्ट किए, इनफैक्ट वो कह रहे हैं कि वो हमारी टीम से हैं, प्लीज़ उनको ब्लॉक कीजिएगा, फ्रॉड हैं, नाम यूज़ कर रहे हैं, नथिंग एल्स, हम चार्ज नहीं लेते हैं और प्लीज़ किसी को पैसा मत दीजिएगा। हाँ, if you want to learn तो आप हमारे voodoo trading dot in पे जाइएगा और वहाँ पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा ऑफिशियल साइट है डॉट इन, उसके अलावा भी कुछ साइट्स हैं तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा। तो voodoo trading dot in पे जाकर आप हमारे कोर्सेज परचेज करते हैं, that is where we charge, otherwise we don't charge for any Telegram support. हाँ, टेलीग्राम पर आते हैं। अच्छा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके अलावा एक डीमेट अकाउंट के लिंक्स भी आपको मिल जाएंगे, तो उसको भी आप चेक करते हैं। और अगर तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहला काम तो भी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिएगा, आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। निफ्टी ने आज काफ़ी अच्छा राइज दिखाया। banknifty की बात करें तो banknifty में देखिए क्या हो रहा था।
इस लेवल्स के आसपास काफ़ी हमारे पास में रेसिस्टेंस अवेलेबल था। चलिए इसको हम कट कर देते हैं, इसको भी मैं कट कर देता हूं कि चलो कोई नहीं, थोड़ा बहुत मूवमेंट आता है। यहां पर जब मार्केट पहुंचा था 48.9, 49,000 पे, लग रहा था कि हम सेल करेंगे, बिकॉज रेसिस्टेंस होने के बाद भी अगर मार्केट राइज कर रहा तो कॉन्फिडेंस नहीं आता। ट्रेडिंग में एक चीज का ध्यान रखिएगा, ट्रेडिंग में गट्स पे मत जाइएगा। There is nothing called guts. Guts का मतलब है आप गैम्बल कर रहे हैं। ट्रेडिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपका डेटा, सेकंड इंपॉर्टेंट है आपका लेवल। तो डेटा ये कह रहा था कि ऊपर के लेवल्स पे आपको काफी रेसिस्टेंस मिल रहा है, उन्हीं लेवल के आसपास हमारा banknifty निफ्टी भी ट्रेड कर रहा था। साथ साथ में अगर ये दोनों मैच नहीं कर रहे हैं तो एक वर्ड होता है कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस का मतलब होता है कि अगर दोनों चीज मैच कर रही हैं तो आप कॉन्फिडेंटली ट्रेड ले सकते हैं प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ में। अगर दोनों चीज मैच नहीं कर रही हैं तो कॉन्फिडेंस नहीं आता, फिर वो गट्स के हिसाब से लिया जाता है, अरे मुझे पता है हो जाएगा, तो वो गट के हिसाब से मैं ट्रेड नहीं लेता हूं, मैं आपको हमेशा बताता हूं। तो कॉन्फिडेंस आज नहीं आया, so we didn't take any trade. हाँ, छोटे मोटे ट्रेड्स जिसका एक्सपेरिमेंटल ट्रेड आप कहते हैं वो लिए गए थे, उसमें छोटा सा प्रॉफिट हुआ and and that is all. अब ऐसा लग रहा है कि आने वाले 2-3 दिन, या मैं कहूंगा ये पूरा पूरा वीक, क्योंकि देखिए वीक की शुरुआत काफी बढ़िया हुई है, तो 4 दिन हमारे बचे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि 4 दिन तो नहीं बचे, एक छुट्टी मिलेगी तो 3 दिन बचे हैं। 3 दिन में मुझे लग रहा है कि ये वीक हमारा बुलिश रहने वाला है। सिर्फ एक कंडीशन है कि ग्लोबल फैक्टर आके ना टपक जाए, अदरवाइज ये पूरा हफ्ता हमारे लिए काफी बढ़िया रहने वाला है। कल का दिन, उसके बाद में वेनेसडे को we have a holiday, Maharashtra day, and then we have Thursday and Friday. तो आई वुड से कल ही हमारा banknifty का एक्सपायरी भी है, तो banknifty का एक्सपायरी को थोड़ा सा फोकस करेंगे, मिस मत कीजिएगा। चलिए पहले शुरुआत करते हैं निफ्टी के साथ में। निफ्टी ने देखिएगा ये लाइन पहले हमारे लिए, ये हमने सपोर्ट 1 कहा था, ये सपोर्ट 2 कहा था, और ये हमने कहा था कि मिड लेवल या फोकस लाइन कहा था, राइट। इसको आप कुछ भी कह लीजिएगा। यहां से काफी लंबे टाइम तक इसने किसी पर सपोर्ट लिया है, अब 2 दिन से इसी पर रेसिस्टेंस फेस कर रहा है, तो याद रखिएगा इसके ऊपर जाएगा तो ऊपर भागेगा, और ये जो लेवल है ऊपर का level, this is coming around anywhere between twenty two nine hundred से लेके 23,000 का, और इस लेवल को सस्टेन नहीं कर पाया तो वापस नीचे गिरेगा। यही टेक्निकल एनालिसिस होता है। अब आप ये कहेंगे कि ऊपर ही जाएगा, गारंटी, ऐसा कुछ नहीं होता। ये हमने अपना सपोर्ट लेवल फाइंड कर लिया है, अब इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो भागेगा और सस्टेन नहीं करेगा तो गिरेगा। It's as simple as that. सारी मेहनत आपको लेवल्स फाइंड करने में निकालनी चाहिए। बाकी तो जब लेवल्स निकल जाते हैं, आपने अपने लाइंस को प्लॉट कर दिया है, उसके बाद तो सारा काम आसान हो जाता है। फिर तो जो आपको चार्ट के ऊपर नजर आता है आप उसके अकॉर्डिंगली काम कीजिएगा। अरे मैं गारंटी देता हूं ये गट्स वाली बात को साइड कीजिएगा, बी मैच्योर ट्रेडर, नहीं तो थोड़े दिन बाद गायब हो जाएंगे।
अब यहाँ पर देखिएगा, ये जो लेवल है, अभी करंट क्लोजिंग की बात करें तो 22,643 का है। अगर आप यहाँ देखेंगे ये वाला लेवल, इसके हाई को चेक करते हैं, high somewhere close to this one 22,653, तो हम ये कह सकते हैं कि आराम से 22,680 के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पर अपना कॉल बाय करेंगे। और ये बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है, कोई भी ट्रेडर आप लेते हैं तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह कीजिएगा। यहाँ पर टेक्निकली आपका स्टॉप लॉस बनेगा प्लस माइनस फोर्टी का, और ये हम फ्यूचर प्राइस के बेसिस पे कहते हैं। जैसे ही फ्यूचर प्राइस 40 पॉइंट आपके अगेंस्ट में जाता है, जो भी प्रीमियम आपका उस टाइम पे ऑप्शन में मूव कर रहा है वो आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। उसके बाद में आपका पहला टारगेट ही रहेगा 22,800, जो लगभग यहाँ मिलेगा। और जिस तरह की मूवमेंट इस टाइम पे हमें दिख रही है इन दिस banknifty, ऐसा भी हो सकता है कि इस लाइन को कल ही टच कर ले and that could be 22,850। तो यहाँ भी एक आपको लाइफ टाइम हाई देखने को मिल सकता है इन निफ्टी ऑल्सो। अगर लोअर लेवल की बात करें तो लोअर लेवल तो यहाँ पर इसने देखिए इससे पहले भी और यहाँ पर भी, so this is coming around 22,600, 22,600 का लेवल होगा। सो ये लेवल अगर ब्रेक करता है हमारा निफ्टी तो इसके नीचे जाने के बाद आपका पुट बाय बनेगा, वही प्लस माइनस आपका स्टॉप लॉस रहेगा। और नीचे के लेवल में 22,500 यहाँ पर, और उसके बाद में 450 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा इन निफ्टी। नेक्स्ट रहेगा हमारा banknifty. banknifty में किसी लेवल की कोई ज़रूरत नहीं है, 920 स्ट्रेटजी से आप शुरू कीजिएगा। 920 पे आपको करना क्या है, एटीएम, एटीएम मतलब जो भी प्राइस चल रहा है उसी का आपको कॉल बाय करना है, उसी का आपको पुट बाय करना है। तो इन दोनों को आप बाय करेंगे। ये मैंने रिट्रेसमेंट लेवल प्लॉट किया हुआ, देखिए इसके अकॉर्डिंगली भी हम यही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मैक्सिमम जाएगा, ये हमारा सपोर्ट था, मैक्सिमम जा सकता है 49,100 तक। क्लोजिंग कहाँ हुआ है 424 का। तो इसके ऊपर जाने के बाद में कई बार वेट किया कि यार थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आएगा तो पुट बाय करके प्रॉफिट बना लेंगे, बट उसने एक बार भी डिप नहीं किया, भागते चला गया। और जब ऐसा हो कि आपके फेवर में ना चले मार्केट, चुप करके बैठिएगा, अगले दिन ट्रेड मिल जाएगा। तो अगले दिन ट्रेड हमें मिल रहा है, ये वैसे भी एक सिक्योर ट्रेड बनता है काफ़ी अच्छा। तो आपको दोनों को बाय करना है और 920 पे दोनों को बाय, और मैक्सिमम होल्डिंग रखनी है इसकी आपको एनीवेयर मैक्सिमम टिल 11:30, इससे ज़्यादा मत रखिएगा बिकॉज इसके बाद में फिर आपका टाइम डिके बहुत जल्दी से आपका डिप्लीट कर देता है उसको। और अगर आपको कोई ट्रेड लेना है तो देखिए आपको लग तो यही रहा होगा 49,200, राइट, सॉरी 49,100 का लेवल है।
करंट क्लोजिंग की बात करें तो 424 है, तो आप क्या करते हैं 49,350 के नीचे आप अपना सेल कीजिएगा, पुट बाय पहला टारगेट 49 का आपका सेकंड टारगेट। और अगर इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तो 49,500 के ऊपर जाएगा तो डेफिनेटली 49,800, 850 और 50,000 हो सकता है कल ही आपको देखने को मिले। उसके बाद में सेल ऑन राइज का लेवल आपका ये रहेगा, ये लेवल वाइज है, अदरवाइज 920 का स्ट्रेटजी काफी अच्छा रहेगा इन बैंक निफ्टी। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा mid cap Nifty. Financial Nifty में भी आप 920 स्ट्रेटजी कर सकते हैं, 920 का, और 230 का स्ट्रेटजी आप बना सकते हैं banknifty के अंदर, राइट। तो ये कीजिएगा आपको, ये फाइनेंशियल निफ्टी इसलिए मैंने कवर नहीं किया बिकॉज उसके अंदर आपका यही ट्रेड बनेगा, लेकिन ज़्यादा मूवमेंट आपको banknifty मिलेगी और ज़्यादा प्रॉफिट आपको banknifty मिलेगा, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिएगा। वापस आते हैं मिड कैप पे। मिड कैप में करंट क्लोजिंग है eleven thousand one thirty three का। यहाँ पर आपको करना कुछ नहीं है, ये सिंपल मूव बनता जा रहा है और आपको सिर्फ नीचे के जितने भी लेवल्स हैं उनको कनेक्ट कर देना है ऐसे। देखिए ये आपका बन गया। तो अगर आप देखेंगे तो ये अपने आप ही उस जोन में आ गया है। अब ये जोन क्या होगा, इसके हाई के ऊपर ट्रेड करेगा तो बाय बनेगा और वापस नीचे घुस गया तो सेल होगा। तो हमारे पास में one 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 five zero, eleven hundred one, eleven thousand one fifty के ऊपर जाता है तो आपका यहाँ पर कॉल बाय बनेगा। यहाँ पर कोई सेल ऑन राइज नहीं करेंगे, सिर्फ कॉल बाय प्लस माइनस यहाँ पर आपका ट्वेंटी फाइव का स्टॉप लॉस रहेगा और ये वापस से नीचे घुसता है। तो अगर आप देखेंगे तो ये समवे क्लोज टू 11,100 का लेवल है और इसके नीचे आने के बाद में यहाँ पर आपका सेल बनता है या आपका पुट बाय बनेगा इन मिड कैप निफ्टी। तो ये ट्रेड रहेगा हमारा मिड कैप। stock selection में हमारा पहला पिक रहेगा हिंद पेट्रो। हिंद पेट्रो में देखिएगा ये जो 500 का लेवल है इसने पहले एज अ सपोर्ट की तरह काम किया, ब्रेकआउट आया, वहीं पर सपोर्ट लेके बाउंस किया, फिर अटेम्प्ट किया, फिर बट इसको इस बार नहीं होल्ड कर पाया, फिर से अटेम्प्ट हुआ and finally it break that up. तो हमारे पास में जो लेवल निकल के आ रहा है 510 है और 500 है, 505 की क्लोजिंग है। अगर मैं इसको 30 मिनट टाइम फ्रेम पर आपको दिखाऊंगा तो आपको थोड़ा सा क्लियर भी नजर आएगा। ये देखिएगा आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर ये जो हमारा 510 वाला जोन है इसको ऐसे क्लिक करना है। यहाँ पर देखिएगा ये जोन में कोई ट्रेड नहीं बनेगा, ये वो है 505 से लेकर 510। इसको ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो बाय कीजिएगा, सस्टेन नहीं कर पाया और यहीं पे नीचे गिरेगा तो सेल ऑन राइज 510 पे बनेगा। और फ्लैट ओपनिंग के केस में 500 को ब्रेक करने के बाद में आपका नीचे की तरफ सेल बनेगा। ऊपर होल्ड कर लेता है तो 515 के टारगेट रहेंगे एंड 520 के प्लस माइनस आपका 5 रुपीज़ का स्टॉप लॉस रहेगा। और नहीं होल्ड कर पाया तो 510 पे एंट्री रहेगा, 505 और 500 के टारगेट रहेंगे। और फ्लैट ओपनिंग के केस में four ninety, four ninety five and four ninety के टारगेट रहेंगे हिंद पेट्रो के अंदर। हमारा अगला पिक रहेगा A U small finance bank. यहाँ पर देखिएगा सिंस अप्रैल यहाँ से इस जोन के अंदर ही ट्रेड करा, यहाँ पर एंटर किया था, उसके बाद हिट किया, फिर राइज किया, फिर ट्राई किया, फिर again and again it is at the top. ये लेवल हमारे पास में करंट क्लोजिंग है 638 का। अगर आप देखेंगे यहाँ पर 644 के आसपास हमारा मूव बन रहा है, तो 642 से लेके 644 के हमारी एंट्री बनेगी। यहाँ पर आपका पहला टारगेट रहेगा 650 का एंड 656 का, प्लस माइनस फाइव रुपीज का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। ऐसा कुछ होता है कि ऊपर नहीं जाता तो 634, 634 को ब्रेक करने के बाद आप यहाँ पर सेल करेंगे। इसमें आपका पहला टारगेट रहेगा 628 का एंड 622 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा एयू बैंक के अंदर। अगला हमारे पास रहेगा ऑरो फार्मा। ऑरो फार्मा में देखिएगा, यहाँ पर ऑरो फार्मा में एक रेसिस्टेंस बनता नजर आया। पहले भी इसने अटेम्प्ट किया था, फिर काफी लंबा इसने टाइम लिया, एक दो बार अटेम्प्ट किया, फिर इसने अप्रैल के स्टार्टिंग में अटेम्प्ट किया एंड फाइनली राउंडिंग बॉटम बना के फिर से उसको अटेम्प्ट कर रहा है। 1160 के ऊपर आपका यहाँ पर बाय बनता है और इसके बाद में 1170, 1180 का टारगेट रहेगा, प्लस माइनस एट रुपीज का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। सस्टेन नहीं कर पाता है और वापस से नीचे गिरेगा तो 1140 के नीचे सेल बनेगा, 1130 और 20 के आपके फॉलिंग साइड में टारगेट रहेंगे और फार्मा के अंदर। तो गाइस ये रहेगी हमारी एनालिसिस कल के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then take care, have a nice day, bye bye.